दोस्तों, भारतीय रसोई में ऐसी कई चीजें होती हैं जिनका उपयोग तंत्र मंत्र में व ज्योतिष उपायों में किया जाता है और ऐसे ही एक चीज है छोटी इलायची। दोस्तों, छोटी इलायची अपनी खुशबू के लिए जाना जाता है, लेकिन क्या आपने कभी यह सोचा है कि चाय का स्वाद बढ़ाने वाली छोटी सी इलायची आपकी सोई हुई किस्मत को जगा सकती है? जी हां दोस्तों, किचन में मसालों के तौर पर इस्तेमाल होने वाली छोटी इलायची न सिर्फ खाने को दुगना स्वादिष्ट बनाती है, बल्कि ज्योतिष शास्त्र में इसका विशेष महत्व है। दोस्तों, छोटी सी इलायची के उपायों से जीवन की बड़ी से बड़ी परेशानियां को और समस्याओं को खत्म किया जा सकता है और इलायची के कुछ टोटके आपके जीवन में बड़ा बदलाव ला सकते हैं। तो दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि आप किस तरीके से इलायची के जरिए अपनी किस्मत को बदल सकते हैं और कामयाबी हासिल कर सकते हैं। पर उससे पहले मैं आपसे एक विनम्र निवेदन करता हूं कि अगर आप वाकई में भगवान हनुमान जी को अपने दिल से मानते हैं तो इस video को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एवं कमेंट बॉक्स में लिखिएगा जय श्री हनुमान। दोस्तों, इस उपाय को करने के लिए आपको जो सामग्री चाहिए वह है एक सुई और दो इलायची। इलायची आप बाजार से खरीद कर ला सकते हैं या फिर आपके घर में तो मिलेगा ही, अगर मिल जाता है तो बहुत अच्छी बात है। दोस्तों, आपने जो दो इलायची लिया है उन दोनों इलायची को आपको एक सुई में फंसा देना है, जैसा कि आपको इस चित्र में दिखाई दे रहा होगा। उस तरीके से उस सुई में दोनों इलायची को लगा देना है। अब सुई में लगे हुए दोनों इलायची को आपको अपने घर के पूजा मंदिर में रख देना है, जहां पर आप अपने घर में पूजा करते हैं, और आपको वहां पर नीचे जमीन पर एक आसन बिछा लेना है और उस आसन में आपको बैठ जाना है। आसन में बैठकर आपको एक अनुष्ठान पूजन करना है, जो कि बहुत ही छोटा सा पूजा है। दोस्तों, आपको सर्वप्रथम गणेश जी का स्मरण करना है और गणेश जी का मंत्र ओम गणपतये नमः, इस मंत्र को 2 से 3 बार बोलना है। और इस मंत्र को बोलने के बाद आपको वही आसन में बैठे बैठे 5 बार हनुमान चालीसा का पाठ करना है। और दोस्तों, जब आप हनुमान चालीसा पढ़ें और आपका एक बार हनुमान चालीसा समाप्त हो जाए तो आपको उस इलायची को जो आपने रखा है उसे अपने दाहिने हाथ से उठा लेना है और अपने मुख के पास लाना है और श्री सीताराम श्री सीताराम श्री सीताराम 108 बार बोलना है। और ऐसा 108 बार बोलने के बाद फिर आपको उस इलायची को फिर से भगवान की मूर्ति के सामने या फोटो के सामने रख देना है।
फिर दोबारा आपको दूसरी बार हनुमान चालीसा पढ़नी है। दोस्तों, इस तरीके से जब आप दूसरी बार हनुमान चालीसा पूरा करेंगे तो आपको फिर से उस मूर्ति के सामने या फोटो के सामने रखी हुई इलायची को फिर से उठाना है, मुंह के पास लाना है और फिर से आपको 108 बार श्री सीताराम श्री सीताराम ऐसा बोलना है। और दोस्तों, इस तरीके से इस प्रक्रिया को पूरे 5 बार करना है। दोस्तों, जब आप पूरी तरीके से 5 बार इस प्रक्रिया को कर लेंगे, इस पूजा अनुष्ठान को कर लेंगे, तो जो आपका इलायची है वो अभिमंत्रित हो जाएगा। और दोस्तों, इस तरीके से जो आपका अभिमंत्रित इलायची है उस इलायची को आपको फिर से उठा लेना है और गणेश जी का फिर से 1 या 2 बार मंत्र पढ़ना है। ओम गणपतये नमः, इस मंत्र को बोलना है और फिर उसकी जो पूरी प्रक्रिया है, पूरा अनुष्ठान है, वो संपूर्ण हो जाएगा। अब दोस्तों, जो दोनों इलायची और सुई है उसे आपको लाल कपड़े में बांधकर उस लाल कपड़े के अंदर एक कागज में श्री सीताराम ओम रामः रामाय नमः और हनुमान जी का ओम हनुमंते नमः ओम हनुमंते नमः इस मंत्र को लिखना है। और उस लाल कपड़े में 2 इलायची के साथ इस कागज में लिखे हुए नाम को आपको बांधकर अपने तिजोरी में, जहां पर आप धन रखते हैं, इस पोटली को रख देना है। दोस्तों, आप यकीन मानिए, इस अभिमंत्रित पोटली से आपके पूरे परिवार पर, पूरे घर पर श्री सीताराम की और हनुमान जी की कृपा दृष्टि बनी रहेगी। माता लक्ष्मी की कृपा दृष्टि होगी, जिससे आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं होगी, पैसे की कमी नहीं होगी और आपके घर में जो भी धन आएगा वह टिकने लगेगा और आपके घर में धन की लगातार बढ़ोतरी होगी। आपकी जो परेशानियां हैं वो दूर हो जाएंगी। तो दोस्तों, आप पूर्ण श्रद्धा विश्वास के साथ इस उपाय को जरूर कीजिए। दोस्तों, आज का सवाल आपके लिए है, क्या आप बता सकते हैं कि हनुमान जी के 12 नाम क्या है? आप इसका जवाब कमेंट सेक्शन में नीचे दीजिएगा। धन्यवाद।